गुड मॉर्निंग एवरीवन, आज है 3 नवंबर 2020 और 3 नवंबर से current affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेंगे उनको डिस्कस करेंगे डिटेल में इस वीडियो में। और प्रत्येक क्वेश्चन के साथ स्टैटिक Gk के इंपॉर्टेंट फैक्ट भी दिए जाएँगे जो कि वेरी इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। वीडियो के लास्ट में एक क्वेश्चन पूछा जाएगा जिसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताएँ। अगर इस चैनल पर वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाएँ। तो स्टार्ट करते हैं आज की current affairs. चलते हैं फर्स्ट क्वेश्चन पर। फर्स्ट क्वेश्चन है वेरी इंपॉर्टेंट है, हाल ही में एमिलिया रोमाग्ना ग्रैंड प्री किसने जीती है? तो ये जीती है लुइस हैमिल्टन ने। तो ये मर्सिडीज कंपनी के ड्राइवर हैं, मर्सिडीज के, और ये कहाँ के? ब्रिटेन के। तो ये एक तरह की रेस होती है, तो इसमें जीता है लुइस हैमिल्टन। और ये इस साल की तेरहवीं ग्रैंड प्री खिताब है इस साल का, जिसमें तेरह में से नौ जीते हैं लुइस हैमिल्टन ने। यही है लुइस हैमिल्टन और ये मर्सिडीज, इनकी कंपनी है मर्सिडीज, इसके ड्राइवर हैं। उसके अलावा ये ब्रिटेन से हैं, कहाँ के, किस देश के हैं? ब्रिटेन के। तो पहले नंबर पे लुइस हैमिल्टन, दूसरे पे वाल्टेरी बोटास, ये भी मर्सिडीज के ही ड्राइवर हैं। तो इस साल की जितनी भी जो ग्रैंड प्री हुई है तो इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं यहाँ से, या वीडियो को पॉज करके देख सकते हैं। इस साल के पहले हुई थी ऑस्ट्रियन ग्रैंड प्री, ये जीती थी वाल्टेरी बोटास ने। दूसरी Styrian grand prix Hungary British, ये तीनों लुइस हैमिल्टन ने। और पांचवी हुई थी सेवेंटीथ एनिवर्सरी ग्रैंड प्रिक्स, ये जीती थी मैक्स वर्स्टैपन, ये रेड बुल के ड्राइवर हैं, रेड बुल कंपनी के। छठी सात थी, दोनों जीती थी बेल्जियम और स्पेनिश लुइस हैमिल्टन ने। आठवीं हुई थी इटालियन ग्रैंड प्री, ये जीती थी पियरे गैसले ने। और फिर नौवीं हुई थी लुइस हैमिल्टन, ये जीती है लुइस, इसने F one Tuscan grand prix Lewis Hamilton ने। और दसवीं हुई है रूसी ग्रैंड प्रिक्स, ये जीती है वाल्टेरी बोटास ने। तो पहली और दसवीं इस साल की ये जीती है वाल्टेरी बोटास ने। उसके अलावा इपेल ग्रैंड प्री ये लुइस हैमिल्टन ने। पुर्तगाली ग्रैंड प्री अभी बारहवीं हुई थी लुइस हैमिल्टन ने, और अभी हुई है तेरहवीं एमिलिया रोमाग्ना ग्रैंड प्री, ये जीती है लुइस हैमिल्टन ने। तो इनकी कंपनी याद रखना है मर्सिडीज, और ड्राइवर है कहाँ के, ये ब्रिटेन के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे जम्मू कश्मीर के चुनाव आयुक्त के रूप में नियुक्त किया गया है? तो ये नियुक्त किया गया है के के शर्मा को। ऑप्शन ए करेक्ट है, यही है के के शर्मा। और अभी तक ये जो लेफ्टिनेंट गवर्नर है मनोज सिन्हा जम्मू कश्मीर के, उनके सलाहकार थे, इन्होंने इस्तीफा दे दिया था सलाहकार पद से, अब ये चुनाव आयुक्त बने जम्मू कश्मीर के। उसके अलावा जो जम्मू कश्मीर के जो गव-, लेफ्टिनेंट गवर्नर है मनोज सिन्हा, उसके प्रधान सचिव बने थे भी नीतीश्वर कुमार।
उसके अलावा जो सुनील कुमार अरोड़ा, ये ऑप्शन बी में दिया हुआ है, तो ये वर्तमान में तेईसवें नंबर के मुख्य चुनाव आयुक्त यानी चीफ इलेक्शन कमिश्नर हैं भारत के। और उसके अलावा ये तो मुख्य चुनाव आयुक्त हैं, उसके अलावा दो चुनाव आयुक्त होते हैं, जिसमें एक तो है सुशील चंद्र और एक है राजीव कुमार। ये दोनों का नाम याद रखना है। तो दो चुनाव आयुक्त होते हैं, एक मुख्य चुनाव आयुक्त होता है, इसलिए ऑप्शन में तीनों को रखा है। अब बात करें जम्मू कश्मीर की, तो ये रहा मैप में जम्मू कश्मीर। जम्मू कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश बन गए हैं लद्दाख से अलग होकर। तो ये जम्मू कश्मीर और ये लद्दाख। जम्मू कश्मीर की बात करें तो इसके लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं मनोज सिन्हा और यहाँ की चीफ जस्टिस है हाई कोर्ट की गीता मित्तल। कौन है? गीता मित्तल, और ये पहली महिला चीफ जस्टिस है जम्मू कश्मीर हाई कोर्ट की। उसके अलावा जम्मू कश्मीर में Salim Ali national park, Dachigam national park, Kishtwar national park तीनों है जम्मू कश्मीर में। उसके अलावा एक हेमिस नेशनल पार्क है, हिम तेंदुओं के लिए फेमस है, वो लद्दाख में, पहले जम्मू कश्मीर में था लेकिन अब अलग से ल्यूट ये यूनियन टेरिटरी बन जाने के बाद अब लद्दाख में आ गए हैं हेमिस नेशनल पार्क। उसके अलावा केसर उत्पादन में शीर्ष स्थान पर है जम्मू कश्मीर। उसके अलावा भी जम्मू कश्मीर का जो केसर है उसके लिए ई नीलामी पोर्टल भी लॉन्च किया था। उसके अलावा केसर को जीआई टैग भी मिला था भी कश्मीरी केसर को। उसके अलावा पीर पंजाल दर्रा, जोजिला दर्रा और बनिहाल दर्रा, ये कहाँ पे है? जम्मू कश्मीर में। उसके अलावा यहाँ पे एक फेमस सुरंग है चेनानी नासरी सुरंग, इनका नाम अभी श्यामा प्रसाद मुखर्जी सुरंग, श्यामा प्रसाद मुखर्जी के नाम पे रखा गया है और इसकी लंबाई है 9.2 किलोमीटर। सबसे लंबी रोड सुरंग है भारत की चेनानी नासरी सुरंग। उसके अलावा झीलें इंपॉर्टेंट है, वुलर झील, तो ये भारत की सबसे बड़ी खार सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है वुलर झील। उसके अलावा डल झील, नागिन झील, अनंतनाग झील, शेषनाग झील, बेरीनाग झील, ये सारी जम्मू कश्मीर में है। जिन भी झीलों के पीछे नाग लगता है वो सभी झीलें जम्मू कश्मीर में। उसके अलावा जिसके पास पीछे ताल लगता है, ताल जैसे खुरपा ताल, सात ताल, नैनीताल, ये सभी उत्तराखंड की झीलें हैं। तो याद रखना है जम्मू कश्मीर से इतने क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अजूत चांद पुरस्कार 2020 के लिए किसे चुना गया है? तो 2020 का अजूत चांद पुरस्कार दिया जाएगा पॉल जाचेरिया को। तो पॉल जाचेरिया, इनको 2020 का अजूत चांद पुरस्कार दिया जाएगा, यही है पॉल जाचेरिया। तो इनका नाम याद रखना है, ये मलयालम लेखक है, मलयालम भाषा के, और इनको उन्नीस में केरल का साहित्य अकादमी अवार्ड भी मिला था।
तो ये अजुत चाँद पुरस्कार, ये केरल सरकार द्वारा दिया जाता है और केरल सरकार का सर्वोच्च साहित्य अवार्ड है ये अजुत चाँद पुरस्कार। तो ये दिया गया है अभी पॉल जाचेरिया। उसके अलावा दीपांकर घोष ऑप्शन बी पे दिया हुआ है ये, इनको उत्तर उत्कृष्ट पत्रकारिता के लिए प्रेम भाटी अवार्ड भी मिला था। उसके अलावा इशिका चौधरी, इनको मारा मध्य प्रदेश गवर्नमेंट द्वारा एकलव्य अवार्ड से भी सम्मानित किया गया था। उसके अलावा नितिन मेनन आईसीसी के एलिट पैनल में शामिल होने वाले पहले भारतीय भी थे नितिन मेनन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कौन अलायंस एयर की सीईओ बनी है? तो ये बनी है ऑप्शन है हरप्रीत सिंह, यही है हरप्रीत सिंह और यही अलायंस एयर की सीईओ बनी है, यही है हरप्रीत सिंह। उनके अलावा हरप्रीत सिंह ये किसी भी विमानन क्षेत्र की सीईओ बनने वाली पहली महिला है हरप्रीत सिंह। उनके अलावा और भी नाम है कुशी छिंदालिया, इनको UNEP United Nation Environmental Programme इसकी क्षेत्रीय ब्रांड एम्बेसडर चुना गया था। उसके अलावा शिवांगी सिंह, इनको ये राफेल विमान उड़ाने वाली पहली महिला पायलट बनी थी। उसके अलावा एम वीर लक्ष्मी, तो ये तमिलनाडु की हैं और ये पहली महिला एम्बुलेंस ड्राइवर बनी थी एम वीर लक्ष्मी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत के किस टाइगर रिजर्व को यूनेस्को ने बायोस्फीयर रिजर्व का दर्जा दिया है? तो ये दर्जा दिया है अभी पन्ना टाइगर रिजर्व। तो ये कहाँ पे? मध्य प्रदेश में पन्ना टाइगर रिजर्व, और इसको अभी यूनेस्को यानी United Nation Educational Scientific and Cultural Organisation इसने बायोस्फीयर रिजर्व का दर्जा दिया है। बायोस्फीयर रिजर्व यानी जैव आरक्षित क्षेत्र। तो ये भारत का बारहवां बायोस्फीयर बायोस्फीयर रिजर्व बनाया और मध्य प्रदेश का तीसरा। इससे पहले तीन थे, एक तो था पंचमढ़ी और एक अमरकंटक, इसके बाद तीसरा बनाया ये पन्ना टाइगर रिजर्व। तो ये कहाँ पे? मध्य प्रदेश में, और इसमें बाघों की संख्या है चौवन। उसके अलावा सरिस्का टाइगर रिजर्व ये राजस्थान में, बक्सा टाइगर रिजर्व है ये है पश्चिम बंगाल में, बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व है ये भी मध्य प्रदेश में। उसके अलावा यूनेस्को की स्थापना हुई थी 1946 में, हेड क्वार्टर है इसका पेरिस में, और इसके प्रेसिडेंट है महानिदेशक है ओड्रे अजोले। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे मुंबई पोर्ट ट्रस्ट के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है? तो ये नियुक्त किया गया है राजीव जलोटा। यही है राजीव जलोटा, और इन्हीं को ही मुंबई पोर्ट ट्रस्ट के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। उसके अलावा और भी ऑप्शन है विन्नी महाजन। विन्नी महाजन ये पंजाब के पहली महिला मुख्य सचिव बनी थी। Aveek Sarkar Press Trust of India PTI Press Trust of India इसके अध्यक्ष बने थे। उसके अलावा एडिले सुमीरवाला ये एथलेटिक फेडरेशन ऑफ इंडिया इसके अध्यक्ष बने थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में तूफान गोनी, तूफान का नाम याद रखना है गोनी, किस देश में आया है? तो यह है फिलीपींस में, और अभी बहुत ज़्यादा तबाही मचाई है तूफान गोनी ने। तो ये कहाँ पे है? फिलीपींस में। तो ये याद रखना है, वेरी इंपॉर्टेंट है तूफान वाले क्वेश्चन भी, जैसे टाइफून फेक्साई आया था टोक्यो में पहले। तो ये गोनी तूफान कहाँ पे आया है? ये फिलीपींस में। तो ये रहा मैप में फिलीपींस, कैपिटल है फिलीपींस की, फिलीपींस की कैपिटल है मनीला। तो फिलीपींस की कैपिटल है मनीला में, करेंसी है फिलीपींस पेसो, और फिलीपींस के प्रेसिडेंट है रोड्रिगो डुटर्टे। उसके अलावा जो मनीला है वहाँ पे मनीला में एशियाई डेवलपमेंट बैंक एडीबी का हेडक्वार्टर है मनीला में। तो ये चक्रवात तूफान गोनी किस देश में आया है? फिलीपींस में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में रायतु वेदिका कार्यक्रम किस राज्य सरकार ने शुरू किया है? तो ये किया है तेलंगाना गवर्नमेंट ने। ऑप्शन सी करेक्ट है। तो तेलंगाना गवर्नमेंट ने भी रायतु वेदिका कार्यक्रम इसे शुरू किया है। तो ये कार्यक्रम किस लिए है? तो ये कार्यक्रम किसानों के कल्याण के लिए इसे शुरू किया गया है और किसानों को एक मंच पर लाने के लिए ये प्रोग्राम है। उसके अलावा भी अभी तेलंगाना गवर्नमेंट ये इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिक वाहन नीति लागू करने वाला तीसरा राज्य बना था अभी तेलंगाना। उसके अलावा इलेक्ट्रिक वाहन नीति लागू करने वाला तीसरा राज्य बना था तेलंगाना। उसके अलावा धरनी पोर्टल भी लॉन्च किया था अभी तेलंगाना ने। उसके अलावा V T S weather app, T S weather app भी लॉन्च किया था अभी तेलंगाना ने मौसम की जानकारी के लिए। और दुनिया का सबसे बड़ा मेडिटेशन सेंटर ये हैदराबाद में खोला गया है। तो ये याद रखना है तेलंगाना से। तो तेलंगाना को मैप में देखते हैं, ये रहा मैप में तेलंगाना, कैपिटल है इसकी हैदराबाद, चीफ मिनिस्टर है के चंद्रशेखर राव, गवर्नर है तमिलसाई सौंदरराजन। तेलंगाना की स्थापना हुई थी 2 जून 2014 को। Mrugavani national park, K B R national park, Kasu Brahmananda Reddy national park, ये तेलंगाना में। तो ये याद रखना है तेलंगाना से इतने क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। हाल ही में किसे electronic sector skill council of India के अन्य सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया है, यानी ई एस एस सी आई, यानी electronic sector skill council of India, इसके अन्य सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया है PVG Menon. Option C correct है, यही है पीवीजी मेनन। और इन्हीं को अभी electronic sector skill council of India के नए अन्य सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया है। उसके अलावा नितिन मेनन, ये आईसीसी के एलिट पैनल में शामिल होने वाले पहले भारतीय एम्पायर बने थे। पीडी वाघेला ट्राई के अध्यक्ष है। सोन कॉनरी, तो ये जेम्स बॉन्ड का किरदार निभाने वाले पहले अभिनेता थे, इनका भी निधन हो गए सोन कॉनरी, कल ही बताए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में हाईवे इंफ्रास्ट्रक्चर की बेहतरी के लिए एनएचएआई ने किस आईआईटी के साथ समझौता किया है? तो ये किया है समझौता आईआईटी जोधपुर के साथ।
तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी आईआईटी जोधपुर। तो हाईवे इंफ्रास्ट्रक्चर की बेहतरी के लिए national highway authority of India इसी इसी ने किया है समझौता आईआईटी जोधपुर के साथ। उसके अलावा भी आईआईटी कानपुर, इसने मोबाइल मास्टर जी ये सेटअप विकसित किया था। उसके अलावा आईआईटी मद्रास प्रोग्रामिंग और डे, डेटा साइंस में पहला ऑनलाइन बीएससी डिग्री कोर्स शुरू किया था इसने आईआईटी मद्रास ने। उसके अलावा राजस्थान के डेयरी किसानों के लिए मोपे पेमेंट शुरू किया था अभी आईआईटी मद्रास ने। उसके अलावा आईआईटी गांधीनगर ने आईजेक परियोजना ये शुरू की थी, आईजेक परियोजना आईआईटी गांधीनगर ने, आइजक न्यूटन के नाम पे थी यह परियोजना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उसके अलावा एनएचएआई के बारे में बताते हैं। उन्नीस सौ अट्ठासी में इसकी स्थापना हुई थी, हेडक्वार्टर है नई दिल्ली में, इसके अध्यक्ष है सुखबीर सिंह संधू। अब लास्ट वीडियो क्वेश्चन का आंसर है, हाल ही में राष्ट्रीय एकता दिवस कब मनाए गए हैं? तो ये मनाया गया था इकतीस अक्टूबर को, सरदार वल्लभ भाई पटेल के जन्मदिन को। आज का क्वेश्चन है आपके लिए, हाल ही में कौन महिला आईपीएल 2020 संस्करण का टाइटल स्पॉन्सर बना है? तो इसका करेक्ट आंसर आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। अगर लास्ट वीडियो आपने देखा होगा तो इसका आंसर आपको पता होगा। अगर किसी भी क्वेश्चन से कोई भी प्रॉब्लम हो कमेंट बॉक्स में बताएं, अपनी प्रॉब्लम इन व्हाट्सअप नंबर के थ्रू आप शेयर करें तो इस चैनल से आपको निश्चित ही मदद मिलेगी। और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाएं। तो thanks for watching this video, thanks all friends.